आइए अब बात करते हैं मुद्राओं के बारे में। कुछ मुद्रा हैं, काफी फेमस मुद्रा हैं जिस पर क्वेश्चन आ सकता है, उन मुद्राओं के बारे में समझते हैं हम। सबसे पहली मुद्रा हम देखते हैं धर्म चक्र मुद्रा। ठीक है, तो यहाँ पर कैसा क्वेश्चन आएगा, कई बार पूछ लेंगे कौन से बुद्ध, हर जो मुद्रा के लिए एक स्पेसिफिक स्पेसिफिक बुद्ध का नाम भी दिया हुआ है। तो जो पहला है कौन है, पहले ध्यानी बौद्ध वैरोचन, वैरोचन इस मुद्रा को दर्शाते हैं। ठीक है, धर्म चक्र का मीनिंग आपको क्लियर ये पिछले पीछे हमने डिस्कस करा है। तो उस मुद्रा को कौन दर्शा रहे हैं, पहले Gautam Buddha वैरोचन। यहाँ पर कौन दर्शा रहा है ये पूछा जा सकता है, इस आ, मुद्रा का मीनिंग क्या होता है वो पूछा जा सकता है। तो इस, इसका मीनिंग तो क्लियर है, Gautam Buddha जी के ज्ञान को दर्शाया जा रहा है और उनके उपदेश को दर्शाया जा रहा है। दूसरा है यहाँ पर, इस पर क्वेश्चन आपको देख आ चुका है, यूपीएससी में क्वेश्चन आया था, ये यूपीएससी में इस पर क्वेश्चन आ चुका है प्रीलिम्स में, भूमि स्पर्श मुद्रा। वहां पर यही पूछा था कि क्या दर्शाती है ये मुद्रा। इस मुद्रा को पृथ्वी का साक्षी इस नाम से भी जाना जाता है। ये मुद्रा बेसिकली दूसरे ध्यानी बौद्ध अक्षोभ्य ये दर्शाते हैं कि जो एविडेंस दे रहे हैं बेसिकली, उनसे पूछा गया कि Gautam Buddha जी ने कड़ी तपस्या की और हर तरीके से स्वच्छ रहे, शुद्ध शुद्ध रहे, तो उसका वो क्या है, प्रूफ क्या है कि उनको ज्ञान मिला है और उन्होंने कड़ी तपस्या की है। तो वो बोलते हैं धरती की तरफ इशारा करके कि ये धरती मेरा जो है एविडेंस देगी, साक्षी है, धरती साक्षी है, इसलिए पृथ्वी का साक्षी ये आता है। कौन दर्शा रहा है यहाँ पर, दूसरे ध्यानी बौद्ध, दूसरे ध्यानी बौद्ध अक्षोभ्य। ठीक है, तीसरा है यहाँ पर वार्ध वार्धा मुद्रा, वार्धा मुद्रा कौन दर्शाते हैं, तीसरे ध्यानी बौद्ध रत्न संभव, रत्न संभवा ये दर्शाते हैं। क्या दर्शाती है ये मुद्रा, दया को दर्शाती है, करुणा को दर्शाती है, आशीर्वाद को दर्शाती है। यहां पर यह बताया गया है कि अगर मानव मुक्ति के लिए स्वयं को समर्पित कर दे, सरेंडर योरसेल्फ, स्वयं को समर्पित कर दे, तो आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो यहाँ पर साकार हो सकती हैं। ये मुद्रा ये दर्शा रही है। कहाँ आपको समर्पित करना है अपने आप को, Gautam Buddha जी की शरण में। फिर चौथा हम देखते हैं ध्यान मुद्रा। ये मुद्रा के जो सिंबल्स हैं इनको भी ध्यान में रखना, किस तरह से ये सिंबल्स बनाए गए हैं। कई बार क्या बनावट है सिंबल की, इस पर भी क्वेश्चन आ जाता है। जैसे कि वारदा मुद्रा में हाथ जो है राइट हैंड इस तरफ सामने की तरफ है पाम, ऐसा पूछ लेंगे आपसे, है ना। यहाँ पर क्या है, ध्यान मुद्रा में आपको पाम के ऊपर पाम रखना है और दोनों अंगूठे मिले हुए हैं, है ना, इस तरह से ध्यान मुद्रा। जब ध्यान करते हैं तो ये मुद्रा बनाएंगे, नाम से ही क्लियर है। और कौन बताएंगे ये, चौथे ध्यानी बौद्ध अमिताभ, इस मुद्रा को दर्शाते हैं, ठीक है। और नाम से ही सिंबल क्लियर हो गया कि जब ध्यान करते वक्त इस मुद्रा का पालन किया जाता है। फिर हम देखते हैं फिफ्थ अभय मुद्रा, ये भी नाम से क्लियर है, निडर, निडर हो जाओ, अभय मुद्रा। कौन दर्शा रहा है? पांचवें ध्यानी बौद्ध अमोघ सिद्धि। और सिंबल ही बहुत क्लियर है, सामने सीधा हाथ रखा हुआ है, है ना। तो ये मुद्रा आशीर्वाद को, कि Gautam Buddha जी आशीर्वाद दे रहे हैं और आपको निडर होने को बोल रहे हैं और शांति का संदेश दे रहे हैं, इसका प्रतिनिधित्व करती है ये मुद्रा। फिर हम देखते हैं कर्ण मुद्रा। कर्ण मुद्रा, पांच Gautam Buddha जी के जो सिंबल्स थे उनको देख लिया है, कुछ और एक्स्ट्रा सिंबल्स भी थे उनको हम देख रहे हैं यहाँ पर, जो एक्स्ट्रा मुद्राएं हैं। ये मुद्रा दर्शाती है कि हमको जो एंजाइटी होती है, बुराई होती है, अंदर डर होता है, उस डर, नकारात्मक विचारों को दूर करने में ये मुद्रा हमको हेल्प करती है। और बहुत इजी सिंबल है इसका, इस तरह से इस मुद्रा को बनाया जाता है, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है किस तरह से मुद्रा बन रही है, तो इस मुद्रा को आपको इस तरह से बनाना है। आपने देखा होगा डीजे लोग और ये मुद्रा का यूज करते हैं, तो निडर होने का बोल रहे हैं बेसिकली। किस तरह से बनावट है इस पर क्वेश्चन आता है, इसलिए इसको भी याद रखना कि किस उंगली को दबाना है, अंगूठा किसको छू रहा है, कौन सी उंगलियां ऊपर रहेंगी, कौन सी नीचे रहेंगी, इस पर भी ध्यान देना है। फिर है वितर्क मुद्रा। ये बहस जब करते हैं, डिबेट जब करते हैं, तब इस मुद्रा का पालन किया जाता है। इस मुद्रा में आकर बहस करनी है, ठीक है। वार्त-, वार्तालाप जो होती है, वाद विवाद होता है, तब इस मुद्रा को अपनाया जाता है, वितर्क मुद्रा। फिर है ज्ञान मुद्रा। जब ज्ञान बांट रहे हैं तब इसका उपयोग किया जाता है इस मुद्रा का। यहाँ पर ये दो जो उंगली, अंगूठे को और इस उंगली को जोड़ने के बाद, इंडेक्स फिंगर को जोड़ने के बाद जो तीन उंगलियां बचती हैं, वो तीन उंगलियां यहाँ पर तीन विशेषताएं और तीन गुण को दर्शाती हैं। कौन कौन से वो गुण हैं? सत्व गुण, रजस गुण और तमस गुण, इन तीनों गुणों को दर्शाती हैं वो। फिर है यहाँ पर उत्तर बोधि मुद्रा, बहुत इंपॉर्टेंट मुद्रा है। यहाँ पर इसको इस तरह से बनाया जाता है। इंडेक्स फिंगर और अंगूठे को ऊपर रखना है आपको, है ना, इस तरह से रखना है, और बाकी उंगलियां एक के ऊपर एक ओवरलैप करेंगी, ठीक है। ये यहाँ पर जब दिव्य सर्वभौगिक ऊर्जा, डिवाइन जो पावर होती है, डिवाइन पावर जब जुड़ता है आपसे, तब आपको सर्वोच्च ज्ञान की प्राप्ति होती है, उसको दर्शाती है ना। डिवाइन पावर से जब आप जुड़ते हो और वो उससे जो आपको ज्ञान की प्राप्ति होती है, उत्तर बोधि मुद्रा उसको दर्शाती है। फिर हम देख रहे हैं अंजलि मुद्रा, बहुत सिंपल मुद्रा है, नमस्कार करने वाली यहाँ पर ये मुद्रा है। यहाँ पर नमस्कार मुद्रा भी इसको कहा जाता है, हृदय अंजलि मुद्रा भी इसको कहा जाता है। यह अभिवादन, प्रार्थना और आराधना के भाव को दर्शाती है। तीनों जगह आप इस मुद्रा को यूज कर सकते हैं। फिर आती है बोध बोधयाग्री मुद्रा, बोधयाग्री मुद्रा इसको वज्र मुद्रा भी कहा जाता है, इसको वज्र मुद्रा भी कहा जाता है। ये उग्र वज्र को दर्शाती है, उग्र वज्र को दर्शाती है, यानी कि जो पांच तत्व हैं, वायु, जल, अग्नि, पृथ्वी और धातु, उसका प्रतिनिधित्व ये करती है मुद्रा, वज्र मुद्रा। फिर है यहाँ पर तर्जनी मुद्रा। ये जब किसी को आप चेतावनी देते हो, खासकर अपने प्रतिद्वंदी को जब आप चेतावनी देते हो, उसको दर्शाती है ये मुद्रा, तरंजनी मुद्रा।